आप में से कई लोग साइबर बुलिंग का नाम पहली बार सुन रहे होंगे साइबर बुलिंग एक तरह का अप्राध है जो बच्चों या फिर टीनेजिस को टॉर्चर करने के लिए किया जाता है अगर आकाडों पर नज़र डालें तो 20 प्रतिशत बच्चे साइबर बुलिंग का शिकार होते हैं साइबर बुलिंग क्या है आधुनेक टेक्नोलोजी का इस्तमाल करके किसी व्यक्ती को दुख पहुंचना शर्मिन्दा करनाया धमकाने त्यादी को साइबर बुलिंग कहते है 43 प्रतिशत बच्चों के ओनलाइन उत्पीडन और साइबर धमकी का अनुभव है 2013 में भारती अमुल के एक लड़की त्रिशा प्रभू ने इंटरनेट पर बदमाशी के कारण युवा लड़की की आत्म हत्या के बारे में सुना और साइबर बदमाशी के लिए दीर्ख काले खल धूनने के लिए निर्धारित किया अब 15 वर्षिय थ्रिशा एक किलनोस मिट स्कूलर ने एक ऐसी परियोचना बनाई है जो वास्तव में साइबर धमकी को रोक सकता है जो एक सॉफ्ट पेर प्रोग्राम है जो पहचानता है कि जब उप्योग करता अकसर कम्पिटर में साइबर बुली के लिए वाक्यान्शों में प्रवेश करते हैं साइबर बुलिंग एक तरह का ऐसा बरताव है लो ओनलाइन किया जाता है इसमें जुटी एफ़वा हैं तो लेखक को पुनर्विचार करने के लिए कहा जाता है अपने स्वयम के अध्यान से पता चलता है कि एक सरल संकेत क्या आप वाकई उस संदेश को भेजना चाहते हैं अपने किशोर उपभुकताओं को बेहोश संदेशों को 93 प्रतिशित समय तक भेजने से रोपना परियाप्त है लेकिन साइबर बुलिंग खतरनाक तव साबित होता है जब बर्चे इससे जुडी बाते अपने माता पिता को नहीं बताती आकड़ों के अनसार बच्चे रोज 6 सेकंड 7 खंटे सोशल नेटवर्किंग साइटों के अलावा दूसरी साइटों मैं बिताते हैं साइबर बुलिंग के लिए घरवाले भी काफी हद तक जिम्मेदार होते हैं बच्चों को बच्चपन से ही इंटरनेट और माक साबित होता है मैंने यह अनुमान लगाया है कि यदि किशोरों उम्र 12 रिन 18 एक चेतावनी तंत्र प्रदान किये गए थे जो उन्हें अपने निरनय को फिर से सोचने का सुझाव दिया था यदि वे सोशल मीडिया पर एक मतलब हानिकारक संदेश पोस्ट करने की इच् इस तरह हैं कि एक चेतावनी तंत्र के साथ प्रदान नहीं कर रहे हैं